Hi everyone, my name is Arbaz. तो देखो यार, वो बोलते हैं ना कि जब जलती है ना तो कुछ समझ में नहीं आता है कि आ, क्या बोला जाए, क्या किया जाए, किस तरीके से किया जाए। मेरे को समझ नहीं आता भाई, क्यों यार, क्यों। एनीवेज यार, कल मैं एक चीज़ देख रहा था, वो आफ्टर dunki, dunki का जो टीज़र आया, ठीक है, आ, तो उस टीज़र के बाद वो क्या हुआ ना कि जो नफ़रती गैंग है, जो नफ़रती चिंटू है, जो भी बोल लो ना, जो नफ़रत फैलाने वाले लोग हैं, वो अपनी तरीके से dunki को टारगेट कर रहे हैं। कुछ बोल रहे हैं टीज़र अच्छा नहीं है, सलार खा जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। एक नई चीज़ निकली है, वो ये निकली है कि dunki का जो drop है, जो टीज़र है, वो zero की तरह लग रहा है लोगों को। अरे कहाँ zero, कहाँ पे dunki, कहाँ पे राजकुमार हिरानी, कहाँ पे वो, कहाँ पर वो एस आर के, कहाँ पर ये एस आर के। देखो मुझे एक बात समझ में नहीं आता है कि लोग कितना सपनों में जीते हैं ना, मतलब सीरियसली है, अपने सुपरस्टार को बड़ा बताने के लिए, अपने सुपरस्टार की मूवी को बड़ा बताने के लिए आ, कुछ भी बोलते हैं, कुछ भी। अब मैं क्या बोल सकता हूँ उन लोगों के बारे में भाई, क्या बोल सकता हूँ उन लोगों के बारे में। आ, dunki zero के जैसी है क्या? मतलब सीरियसली, मतलब किसी गधे को बोलेंगे तो गधा भी बोलेगा भाई सबसे बड़ा गधा तो तू है। सीरियसली यार, सीरियसली। अब देखो वो जो सलार dunki क्लेस, वो जो अब कौन है वो सलार फैंस, प्रभास फैंस, आ, कौन है वो लोग जो सलार को सपोर्ट करने वाले लोग हैं? वही है, मतलब ये dunki को ट्रोल कर रहे हैं, शाहरुख खान को ट्रोल कर रहे हैं, dunki का कंपैरिजन zero के साथ कर रहे हैं। अरे भाई क्यों भाई? And not only for Prabhas fans, Salman Khan fans also यार, सलमान खान फैंस अल्सो आप उठा करके देखो यार रिव्यूज वगैरह, बड़े बड़े जो सलमान खान के जो फैन क्लब है उन लोगों ने dunki के टीजर को zero के टीजर से कंपेयर कर दिया। अरे भाई आप लोगों का टाइगर थ्री आ रहा है, आप लोगों तो ये दुआ करो कि सारा के सारा क्रेडिट शाहरुख खान लेकर के ना चला जाए, क्योंकि आप लोगों ने पठान जब रिलीज हुआ था तो उसके अंदर सलमान खान को पूरा क्रेडिट दे दिया था कि सलमान भाई की वजह से पठान चला है। अरे भाई उस बंदे की खुद की मूवी नहीं चलती थी, सलमान खान की अभी भी नहीं चल रही है, तो वो क्या शाहरुख खान को शाहरुख खान की मूवी में आके आ, पठान को हजार करोड़ तक लेकर के जाएगा। सलमान खान के तो खुद तो तारे गर्दी इसमें अभी। हाँ वो बात अलग है कि भाई अभी टाइगर थ्री आ रही है तो टाइगर का जो रोल है, टाइगर का जो किरदार है वो बहुत वर्ल्ड फेमस है, तो इस वजह से टाइगर थ्री का क्रेज ज़्यादा है। एंड spy universe की वजह, वजह से भी इस मूवी का क्रेज है, एंड शाहरुख खान के कैमियो की वजह से चार चांद लग गए, वो बात अलग है। सो प्लीज़ आप टाइगर थ्री का फिक्र करो, because यार देखो सलमान भाई ने अभी तक उनको एक ऐसी मूवी चाहिए कि एटलीस्ट वो सुपर सुपर डुपर हिट हो जावे। तो भाई टाइगर थ्री का मसला ये है कि भाई एटलीस्ट तो सलमान खान पहले ये सोच रहे होंगे कि टाइगर थ्री का स्टोरी लोगों को पसंद आ जाए, because tiger three के साथ भी प्रॉब्लम्स है। अब वो प्रॉब्लम्स क्या है मैं किसी और वीडियो में डिस्कस करूंगा, क्यों भाई टाइगर थ्री के कलेक्शंस में थोड़ा सा लॉस हो सकता है, उसके बारे में प्रॉपर एक डिस्कशन करेंगे हम किसी और वीडियो में। बट अभी तक के लिए तो सिर्फ इतना ही बोलना चाहता हूँ इन लोगों को कि भाई जलती रहेगी आप लोगों की, आप लोगों से जो होता है कर लो, आप लोगों को जो बोलना है बोल लो, zero बोल लो, zero वर्सेस के जी एफ कर लो, कितनी तारीफ कर लो किसी और मूवी की, बट dunki हज़ार करोड़ कहीं पे भी नहीं गया है भाई, dunki हज़ार करोड़ कहीं पे भी नहीं गया। अरे पठान और जवान से जो हज़ार हज़ार करोड़ प्लस दो हज़ार करोड़ कमा के दे चुका है एक साल के अंदर, ओ तो भाई आप सोचो ना यार, अभी तो dunki ये है, dunki भी हज़ार करोड़ तीन हज़ार करोड़, और क्या चाहिए यार। dunki आराम से हज़ार करोड़ टच कर रहा है। आप सलार को रिलीज कर दो, के जी एफ थ्री बना के रिलीज कर दो, किसी भी मूवी को रिलीज करा दो dunki के साथ, dunki अपने आप में ही बड़ा ब्लॉकबस्टर है। और dunki कितना भी बड़ा क्लेश हो जाए, जो करना है कर लो, जो करना है कर लो, dunki वर्ल्ड वाइड हज़ार करोड़ कमा करके जाएगा ही जाएगा, वो आराम से जाएगा यार। राजकुमार हिरानी क्या मूवी है, और Rajkumar Hirani plus Shahrukh Khan dream combination, ये हिंदी ऑडियंस को पता है कि भाई, एंड शाहरुख खान के फैंस को भी पता है ये कितना बड़ा कोलैबोरेशन है, कितना बड़ा ड्रीम है राजकुमार हिरानी, हिरानी वर्सेस एस आर के, ये कोलैबोरेशन कितना बड़ा ड्रीम है। तो भाई कोई सवाल ही नहीं उठता कि आजकल के लल्लू पंजू लोग आकर के चैप्टर टू ये वो मतलब मारा मारी कोयले की खान लेकर के आके और dunki को दबाने की कोशिश करे, नहीं होता भाई, होता ही नहीं है ये, ये होता ही नहीं है। वो तो वही बात हो गई ना कि आज से तीन चार साल पहले शाहरुख खान का कोई मूवी आता नहीं था, तीन चार साल का अभी एक साल पहले शाहरुख खान का कोई मूवी आता नहीं था, बॉलीवुड अच्छी मूवीज बना नहीं रहा था, तो इस वजह से फ्लॉप भी हो रही थी। बट बॉलीवुड अभी अपनी पटरी पे आ गया है, तो साउथ वालों को भी पता है उनका कौन सा मूवी चल रहा है भाई। लियो ने कितना कलेक्शन किया हिंदी में, बताओ ना मेरे को कमेंट सेक्शन में। वैसा सपोर्ट मिला क्या तीन सौ करोड़, चार सौ करोड़, पाँच सौ करोड़, दो सौ करोड़, सौ करोड़ नहीं मिला ना लियो को वो सपोर्ट। एंड वैसे ही और जो मूवीज आएगी साउथ की वो भूल जाओ अब चार सौ पाँच सौ करोड़ के कलेक्शन। हाँ वो बड़ी बड़ी बैनर की जो मूवी है like just like K G F chapter three, Pushpa two, तो वो उस मूवीज की बात अलग है। बट क्या आप बोलते हो क्या रामचरण की जो आर सी फिफ्टीन आएगी वो हज़ार करोड़ का, सॉरी वो क्या हिंदी से चार सौ पाँच सौ लेकर के जाएगी? इम्पॉसिबल। जो अभी जूनियर एन टी आर की जो आएगी क्या वो लेकर के जाएगी चार सौ पाँच सौ करोड़, तीन सौ करोड़, दो सौ करोड़? इम्पॉसिबल। थालापति विजय की लियो का क्या हुआ? ठीक है, आ, अभी फॉर एग्जांपल अभी प्रभास की सलार आएगी, वो भी के जी एफ कनेक्शन की वजह से हम बोल सकते हैं कि चलो डेढ़ सौ दो सौ करोड़ हो जाएगा विदाउट एनी कनेक्शन। जब वो कालकी आएगी, कालकी वो जो आने वाली है, ठीक है, प्रभास की आफ्टर सलार, क्या वो हिंदी में कमाएगी दो सौ तीन सौ करोड़? मुश्किल है ना। वो आपने K G F connection, K G F universe की वजह से सलार का हाइप बना के रखा है। अगर उसमें रॉकी का कैमियो नहीं हुआ, नहीं हुआ, अगर कनेक्शन नहीं हुआ, तो फिर तो dunki के सामने आप डोंकी आप बनोगे और खत्म हो जाएगा, खत्म, जनाजे बनेंगे आप लोगों के, जनाजे लिख करके ले लो आप लोग, होने वाला है आप लोगों के साथ ये, because बहुत हल्के में ले रहे हो आप लोग dunki को। एनीवेज ये dunki बन के आप ही को काटेगा, खुद ही dunki बन जाओगे dunki के सामने, सीरियसली खुद ही डोंकी बन जाएगा dunki के सामने वो लोग। मैं ये सलार वालों की बात कर रहा हूँ जो कि बकचोदी पेल रहे इन Twitter, Instagram, YouTube, zero zero की तरह टीजर है, zero zero जैसा मूवी है। अरे भाई आप लोग को पता नहीं है अभी वो राजकुमार हिरानी है, एक जस्ट एक छोटे से अभी एक drop से आप लोगों की फटी पड़ी है, वो तो मूवी रिलीज नहीं हुआ, पता नहीं क्या क्या होगा आप लोगों के साथ। एनीवेज वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब, मिलते हैं किसी ऑडियो में, तब तक के लिए good bye, tata, love you.